लेकिन एक ही दाल खाकर अगर आप बोर हो गए हैं तो एक बार इस तरह से दाल है जो घर पर बना के देखिए। यकीन मानिए फ्रेंड्स, खाने में इतना लाजवाब है कि हर बार आप इस तरह से दाल है जो घर पर बनाना पसंद करेंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ बिना दाल फ्राई किए हुए दाल का रेसिपी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। यहाँ पर मैंने मिक्स दाल लिया है एक कप। तो अगर आपके पास मिक्स दाल नहीं है फ्रेंड्स, तो जो भी आपके पास दाल है उससे भी आप ये दाल को बना सकते हैं। तो इसमें मैंने पानी डाला है और इसको मैं दो तीन पानी से अच्छे से धो लेती हूँ। वैसे तो दाल में उतना गंदा नहीं है, फिर भी इसे दो तीन पानी से मैं धो लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने दाल को अच्छे से धो लिया है और इसे मैंने कुकर के अंदर डाल दिया है। इसमें मैंने मीडियम साइज़ का एक टमाटर डाला है, एक मैंने प्याज डाला है और इसमें मैंने लहसुन डाले हैं और एक मैंने हरा मिर्च को कट करके डाले हैं। एक चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार मैंने इसमें नमक डाले हैं। अब मैं इसमें डालूँगी बारीक कटा हुआ धनिया पत्ते। ये देखिए, दो कप मैं इसमें पानी डालूँगी। तो जब आप दाल पकाते हैं उस समय आप इसमें कम ही पानी डालिएगा, ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा। जब पूरी तरीके से दाल है जब पक जाए तो ऊपर से आप पानी डाल सकते हैं। एक चम्मच मैंने इसमें घी डाला है। घी से जो फ्लेवर है दाल के अंदर बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स। तो ढक्कन को मैंने लगा दिया है, गैस के ऊपर मैंने रख दिया है। एक सीटी आ गया है, दाल हमारा जो है पक गया है। ढक्कन जो है ठंडा हो गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सिर्फ आपको एक सीटी लगाना है, दाल को ज़्यादा नहीं पकाना है। एक सीटी में ही दाल है जो अच्छे से गल जाता है। ये देखिए बिल्कुल ही गल गया है दाल। टमाटर प्याज कुछ भी आपको नज़र नहीं आ रहा है, आपको ज़्यादा मिलाने की भी इसे ज़रूरत नहीं है। का मैं तड़का है जो रेडी कर लेती हूँ। इसके लिए मैंने तड़का पैन में दो चम्मच घी डाला है। घी के जगह आप चाहे तो इसमें तेल भी डाल सकते हैं। खड़ा जीरा डाला है, दो लाल मिर्च, बारीक कटा हुआ लहसुन और थोड़ा सा हींग डाला है। हींग से दाल के अंदर जो फ्लेवर है बहुत ही अच्छा आता है। थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है और तड़का हमारा है जो बिल्कुल ही रेडी हो गया है।
दाल के ऊपर से मैंने तड़के को डाल दिया है। इसे मैं अच्छे से मिला देती हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, देखने में जितना आपको अच्छा लग रहा है दाल, खाने में भी बहुत ही टेस्टी है, लाजवाब है। तो इसे आप रोटी, पराठा, चावल किसी के साथ आप सर्व कीजिए। तो यहाँ पर मैंने चावल पहले से बना कर रखा था, इसके साथ ही मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, चावल के साथ ये दाल बहुत ही पसंद है मुझे, क्या मेरी बेटी को भी बहुत ही ये दाल पसंद है। तो मैं हर रोज़ तो सिंपल ही दाल बनाती थी, लेकिन एक बार इस तरह से दाल ट्राई की बनाना तो मेरी बेटी को तो बहुत ही पसंद आया। वो हर बार इस तरह से दाल है जो बनाने के लिए ज़िद करने लगी। तो एक बार आप भी इस तरह से घर पर दाल है जो बना कर देखिए, यकीन मानिए आपके भी बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। यकीन मानिए फ्रेंड्स, और इस रेसिपी को एक बार मेरे तरीके से घर पर आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो नहीं पसंद आ रही है, या तो आपको कुछ भी इसमें अच्छा नहीं लग रहा, या तो मेरा आवाज़ आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि और भी बेहतर करने का। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, आप लोग मुझे भी आगे बढ़ने में सपोर्ट कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी करना बिल्कुल भी ना भूलिए। मेरे वीडियो देख रहे हैं, जो नहीं भी देख रहे उनको भी मैं दिल से धन्यवाद कहती हूँ। और फिर मैं इसी तरह से नई रेसिपी के साथ आप सभी से मिलते रहूँगी। तब तक के लिए बाय बाय।